Hello students, welcome to the hello students, स्वागत है आप सभी का। आज हम बताने वाले CLASS9th के फर्स्ट चैप्टर संख्या पद्धति से के कुछ क्वेश्चंस, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो आप देख सकते हैं पहला क्वेश्चन है, निम्न में कौन परिमेय संख्या है। परिमेय संख्या पूछा है, इन चार ऑप्शन दिया हुआ है। ये पहला ऑप्शन में रूट थ्री, दूसरा ऑप्शन में पाई, तीसरा ऑप्शन में zero point one zero one double zero one triple zero one, इस तरह से चलते जा रहा है, खत्म नहीं हो रहा है। और चौथा ऑप्शन है root under twenty two hundred twenty five. तो बच्चों देखिए, यहाँ परिमेय संख्या किसे कहते हैं? परिमेय संख्या उस संख्या को कहते हैं जिस संख्या को हम जिस संख्या को हम p बटा q के रूप में लिख सकते हैं, जिस संख्या को हम p बटा q के रूप में लिख सकते हैं, ठीक है। जहाँ p और q एक पूर्णांक संख्या है और q not equal to zero है, q का मान जो है वो नॉट इक्वल टू जीरो होगा, ठीक है। बाकी p का मान कुछ भी हो सकता है, कोई भी पूर्णांक संख्या हो सकता है। तो यहाँ पर a देखिए रूट के अंदर 23 है, और जब कोई संख्या रूट के अंदर पूर्ण वर्ग संख्या ना हो तो उस संख्या को अपरिमेय संख्या कहते हैं, तो ये वाला परिमेय संख्या नहीं हो सकता। दूसरा है पाई, पाई हमेशा परिमेय संख्या नहीं हो सकती, नहीं होती है, अपरिमेय संख्या होती है, इसलिए ये भी नहीं होगा। और सी ऑप्शन में देखिए ये वाला जो नंबर है, हर एक नंबर का, हर एक प्लेस में जो नंबर है वो अलग अलग आ रहा है, इसलिए ये अशांत दशमलव प्रसार है। जब अशांत दशमलव प्रसार होता है तो ये जो है परिमेय संख्या नहीं होती है। और चौथा ऑप्शन आप देख सकते हैं ये वाला, ये एक पूर्ण वर्ग संख्या है, जो रूट के अंदर है वो पूर्ण वर्ग संख्या है। इसका वैल्यू होता है आपका 15, और हम 15 को 15 बटा वन लिख सकते हैं, ठीक। और 15 बटा वन मतलब ये वाला p और ये वाला q, जहाँ q not equal to zero है, तो हम इस संख्या को बोल सकते हैं कि ये वाला एक परिमेय संख्या है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। आई होप पहला क्वेश्चन समझ में आया होगा। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में कौन परिमेय संख्या है, निम्न में कौन परिमेय संख्या है। यहाँ भी परिमेय संख्या पूछा है, तो यहाँ पर पहला ऑप्शन है रूट टू, दूसरा ऑप्शन है रूट टू ट्वेंटी थ्री, तीसरा ऑप्शन है zero point one zero one double zero one triple zero और वन, इस तरह से चलते जा रहे हैं। और चौथा ऑप्शन है पाई। तो अभी हम पिछले क्वेश्चंस में बताया कि ये वाला जो है अशांत दशमलव प्रसार है और उसका अनावृत्ति है, अनावृत्ति अशांत दशमलव प्रसार अपरिमेय संख्या होता है, पाई भी एक अपरिमेय संख्या होता है। और रूट के अंदर जब कोई पूर्ण वर्ग संख्या ना हो, अपूर्ण वर्ग संख्या हो, तो वो भी अपरिमेय संख्या कहलाता है। पहला ऑप्शन भी यहाँ पर जो है रूट टू दिया हुआ है, जबकि यहाँ होना चाहिए था टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रूट के अंदर। तो यहाँ पर ऑप्शन थोड़ा गलत हो गया था, तो इसके लिए यहाँ पर हम लिख दिए हैं टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव पूरा रूट के अंदर होगा, ये पूरा रूट के अंदर होगा, ठीक। तो टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का जो रूट होता है वो होता है आपका फिफ्टीन, और हम फिफ्टीन को फिफ्टीन बटा वन के रूप में लिख सकते हैं, जो कि पी बटा क्यू के रूप में लिखा हो रहा है, जहाँ q not equal to zero है। तो हम कह सकते हैं कि ऑप्शन नंबर ए एक परिमेय संख्या है, ठीक है। आई होप समझ में आया होगा क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number three. Question number three है, इन निम्नलिखित में से कौन परिमेय संख्या है। तो यहाँ पर भी हमें परिमेय संख्या पूछा है, तो परिमेय संख्या वो संख्या जिसको हम पी बटा क्यू के रूप में लिख सकें, है ना, और जो रूट के अंदर ना हो, और रूट के अंदर हो तो पूर्ण वर्ग संख्या हो, पूर्ण अपूर्ण वर्ग संख्या अगर रूट के अंदर है तो वो पूर्ण पूर्ण परिमेय संख्या नहीं कहलाता है। और पाई एक अपरिमेय संख्या है, इनमें से कोई नहीं। और पहला ऑप्शन यहाँ देखिए थ्री है, और थ्री को हम थ्री बटा वन लिख सकते हैं। थ्री बटा वन मतलब पी बटा क्यू, और पी बटा क्यू का मतलब होता है परिमेय संख्या, जहाँ q not equal to zero है, ठीक। ये पहला ऑप्शन आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, <clears throat> निम्न में कौन परिमेय संख्या है। यहाँ भी परिमेय संख्या पूछा है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं। पहला ऑप्शन जीरो है, दूसरा ऑप्शन रूट टू है, तीसरा ऑप्शन पाई है। तो पाई अपरिमेय संख्या है, रूट के अंदर ये टू है जो पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, अपूर्ण वर्ग संख्या रूट के अंदर, इसलिए ये भी अपरिमेय संख्या होगा। और यहाँ जीरो है, तो जीरो को हम लिख सकते हैं जीरो बटा वन। जीरो एक पूर्ण संख्या है, वो पी का मान हो जाएगा और क्यू का मान हो जाएगा वन, जो क्यू बराबर नॉट इक्वल टू जीरो है, इसलिए हम कह सकते हैं कि ये परिमेय संख्या है, जीरो एक परिमेय संख्या है, ठीक। इसके बाद है आपका निम्न में कौन परिमेय संख्या है, क्वेश्चन नंबर फाइव। यहाँ भी पूछा है निम्न में कौन परिमेय संख्या है, तो आप कह सकते हैं निम्न परिमेय संख्या ए वाला ऑप्शन क्या है, two minus root five, two minus root five, जो यहाँ पर देखिए इस जगह पर जो है रूट के अंदर पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, तो ये पूरा जो है अपूर्ण वर्ग संख्या है और ये अपरिमेय संख्या है। बी नंबर ऑप्शन देखिए, बी नंबर ऑप्शन है आपका इस तरह से है टू रूट सेवन और बटे में है टू सेवन रूट सेवन, तो ये ऊपर और root seven root seven cancel हो जाएगा, आपका बचेगा टू बटा सेवन। तो ये टू क्या है, पी है, और ये सेवन क्या है, क्यू है, तो पी बटा क्यू के रूप में हो गया और q not equal to zero है, इसलिए ये एक परिमेय संख्या होगा। वन बटा रूट टू ये रूट के अंदर है और ये रूट के अंदर जो संख्या वो पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, इसलिए अपरिमेय संख्या, और यहाँ पर पाई है तो पाई एक अपरिमेय संख्या होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है आपका छः नंबर क्वेश्चन, निम्न में कौन परिमेय संख्या है।
सेम क्वेश्चन है, root two root one by root one by two root two और यहाँ पर रूट इलेवन, ये ऑप्शन नंबर ए और सी दोनों सेम हो गया है। तो ये दोनों अपरिमेय संख्या है, ये दोनों अपरिमेय संख्या, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि रूट ए ये भी अपरिमेय संख्या, रूट टू ये भी अपरिमेय संख्या, और लेकिन यहाँ पर वन बाई टू दिया हुआ है question number option number B, तो इसको हम लिख सकते हैं पी बटा क्यू के रूप में, जहाँ पर पी का मान वन होगा और क्यू का मान टू होगा। यहाँ क्यू का मान टू है, जीरो नहीं है, इसलिए हम वन बटा टू को परिमेय संख्या कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में कौन परिमेय संख्या है? तो यहाँ पर भी देख सकते हैं ऑप्शन नंबर एक, ऑप्शन नंबर एक क्या है? रूट टू है, ये नहीं हो सकता है क्योंकि ये पूर्ण वर्ग संख्या के अंदर नहीं है रूट में, ये भी नहीं हो सकता, ये भी अपूर्ण वर्ग संख्या है। और ये देखिए चार नंबर, देखो ऑप्शन नंबर थ्री यानी रूट अंडर फोर जो है एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, इसका वैल्यू होता है आपका टू, और टू को हम टू बटा वन लिख सकते हैं, जहाँ पी बराबर टू और क्यू बराबर वन और क्यू बराबर नॉट इक्वल टू जीरो आ गया है, इसलिए हम कह सकते हैं कि ये जो है option number C root four एक परिमेय संख्या है। ओके, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। निम्न में कौन परिमेय संख्या है? यहाँ पर भी ऑप्शन में root under three A number में, बी नंबर में पाई, तीसरा नंबर में फोर बटा जीरो और चौथा नंबर में जीरो बटा फोर। इसको देखिए, हमने हमने पहले देखा कि कोई भी रूट रूट के अंदर अगर अपूर्ण वर्ग संख्या हो तो वो परिमेय संख्या नहीं होता है। ये अपूर्ण वर्ग संख्या है तो परिमेय संख्या नहीं होगा। पाई अपरिमेय संख्या होता है, अपरिमेय संख्या होता है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर सी देखिए, फोर बटा जीरो है। हमने क्या कहा कि पी बटा क्यू के रूप में होना चाहिए, लेकिन क्यू का मान जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, जो कि यहाँ पर जीरो के बराबर है। यहाँ पर क्यू का मान क्या है? जीरो के बराबर है, इसलिए ये नहीं हो सकता। ऑप्शन नंबर फोर क्या है? जीरो बटा फोर है, तो यहाँ जीरो का मान पी है और यहाँ पर क्यू का मान फोर है और पी का मान जीरो है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जीरो बटा फोर एक परिमेय संख्या है और ये तीनों नहीं है, ये तीनों अपरिमेय संख्या है। ठीक है, तो जीरो बटा फोर क्या हो जाएगा? एक परिमेय संख्या हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर p का मान जीरो है और q का मान फोर है, तो p का मान जीरो हो सकता है, q का मान नहीं हो सकता। यहाँ पर q का मान नहीं है, इसलिए इस संख्या को परिमेय संख्या कहेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है? Question number nine. Question number nine आपका देख लीजिए कि यहाँ पर भी एक अपरिमेय संख्या पूछा है। क्वेश्चन नंबर नाइन में रूट अंडर सिक्सटीन पहला ऑप्शन में है, फिर दूसरा ऑप्शन में रूट अंडर ट्वेल्व बाई थ्री, तो चौथा चौथा तीसरा ऑप्शन है रूट अंडर ट्वेल्व और चौथा ऑप्शन में रूट अंडर हंड्रेड। यहाँ संख्या अपरिमेय पूछा है, तो अपरिमेय संख्या क्या होता है? अपरिमेय संख्या वो संख्या होता है जिसको हम पी बटा क्यू के रूप में नहीं लिख सकते हैं, यानी जो संख्या जो रूट के अंदर अपूर्ण वर्ग संख्या हो, अपूर्ण यानी परफेक्ट स्क्वायर ना हो, तो उसको हम अपरिमेय संख्या कहते हैं। पाई को अपरिमेय संख्या कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ देखिए पहला ऑप्शन जो है रूट अंडर सिक्सटीन, इसका मान होता है आपका फोर, तो यहाँ फोर बटा वन हो जाएगा तो ये पी बटा क्यू के रूप में हो गया। अगर हम रूट अंडर ट्वेल्व बटा थ्री को डिवाइड करें, थ्री वन जा थ्री थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो यहाँ रूट अंडर फोर आएगा और रूट अंडर फोर का मतलब होता है टू और टू का मतलब टू बटा वन, तो ये वाला संख्या जो है पी बटा क्यू के रूप में आ गया। उसके बाद ऑप्शन नंबर सी जो है देखिए रूट अंडर ट्वेल्व, इसका मतलब होता है रूट अंडर ट्वेल्व होता है two root three, two root three, तो ये भी रूट के अंदर है इसलिए ये भी अपरिमेय संख्या, ये अपरिमेय संख्या, यही वाला तो पूछा है हमसे, अपरिमेय संख्या ही पूछा, अपरिमेय संख्या हो गया। और इसका वैल्यू होता है रूट हंड्रेड का टेन होता है, एक पूर्ण वर्ग संख्या है, तो टेन को टेन बटा वन लिख सकते हैं और ये एक परिमेय संख्या आ जाएगा। ठीक है, last question, question number ten क्या है? क्वेश्चन नंबर टेन ये भी आपको जो है क्या पूछा है, निम्न में कौन अपरिमेय संख्या पूछा है। तो अपरिमेय संख्या यानी वो संख्या जो पी बटा क्यू के रूप में नहीं लिखा हो सकता है। यहाँ पर ऑप्शन देखिए थोड़ा थ्री पॉइंट फोर्टीन है, थ्री पॉइंट फोर सब सेम हो गया, जबकि यहाँ पर क्या होना चाहिए, पहला ऑप्शन में होना चाहिए आपका रूट थ्री पॉइंट फोर्टीन बार, उसके बाद थ्री पॉइंट फोर्टीन यहाँ पर बार है मान लीजिए, और इसको एक एक बार में यानी इस तरह से हो जाएगा थ्री पॉइंट फोर्टीन पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन थ्री पॉइंट वन फोर और फोर के ऊपर बार, तीसरा ऑप्शन है थ्री पॉइंट फोर्टीन ओनली, यहाँ पर बार नहीं है, और चौथा है three point one four one four one four one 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 four, है ना। तो यहाँ आप देख सकते हैं क्या होगा, ये थोड़ा मिस्टेक हो गया, इस तरह से चलते जा रहा है। तो ये वाला ऑप्शन देखिए बार है, तो ये क्या हो जाएगा, परिमेय संख्या हो जाएगा, और ये भी परिमेय संख्या हो जाएगा, ये भी परिमेय संख्या हो जाएगा, लेकिन ये क्या है, अपरिमेय संख्या है, ये वाला नंबर अपरिमेय संख्या कहलाएगा ऑप्शन नंबर टेन में। ठीक है, तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो सम, समझ में आया होगा, क्वेश्चन समझ में आया होगा और ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिएगा और आगे की वीडियोस पाने के लिए, आगे की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you, thank you so much. अगले वीडियो में मिलते हैं।